नमस्कार साथियों, एक नई लर्निंग के साथ हाजिर हूँ और आज की लर्निंग में हम उस कंपनी के बारे में चर्चा करेंगे जो खास करके पावर सेक्टर की अंदर आती है। ईवी के अंदर बड़ा रोल प्ले करता है, ईवी चार्जिंग को लेकर के, ईवी पावर सिस्टम को लेकर के। कंपनी का डिमांड जो था काफ़ी अच्छा रहा था कुछ दिनों से, लेकिन जब चार्ट आप देखेंगे तो चार्ट में फिर इसकी डिमांड में थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला था। ये चार्ट की बेसिस की बात कर रहा हूँ। क्या लगता है अब दोबारा यहाँ से चार्ट क्या उछलने की कगार के लिए तैयार होती नजर आती है, जहाँ पे ये कह सकते हैं कि यहाँ से क्या आपने एक सपोर्ट जोन को क्रिएट किया और सपोर्टिंग जोन के बाद मार्केट ने एक नई आयाम तक पहुँचने के लिए, कामयाबी के लिए कामकाज करने के प्रयास में है। दोस्तों मैं इसके बाद इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कंपनी की कुछ एस्पेक्ट को चर्चा करेंगे। हमारे साइड से किसी भी कंपनी को लेकर, किसी भी स्टॉक को लेकर ना, ना कोई ट्रेडिंग की बात, ना कोई एडवाइजरी की बात शामिल है। Only as a learning point of view से हम अपने स्टडी सामने रखते हैं। अब इस कंपनी को लेकर देखा गया कि पावरिंग प्रोसेस ड्राइविंग सस्टेनेबल की बात करती है। इसके अलावा देखने को मिला कि जिस change with the smart sustainable and the connected solutions in critical power and EV charging जो हमने पहले मेंशन किया था, उस पर कंपनी का कामकाज है। Wealth of the experience with the जो कि specialize in the ensuring the missions critical networks connectivity के लेकर के मेन काम कंपनी का ईवी इलेक्ट्रिक व्हीकल एडप्शन को लेकर के, चार्जिंग को लेकर के उसमें इनका कामकाज रहा है। जहाँ ईवी चार्जर चार्जिंग जो पॉइंट्स होती है उस पर कंपनी अच्छी खासी कामकाज करती है, फोकस में रहती है और ये चार्जिंग स्टेशन वगैरह के कामकाज करते हैं। एक्जीकॉम नाम से इनकी ब्रांड चलती है, जो कहते हैं Exicom to acquire industry leader, जो कि tourism expands global footprint and the EV charging को लेकर के कंपनी थी उसको एक्वायर करती नजर आई। इसके अलावा कहते हैं इनकी expands in the UK market is also इनकी um, कामकाज है। और बिल्डिंग सस्टेनेबिलिटी की बात भी करती है, जहाँ पे Exicom Kashmir to Kanyakumari EV drive की बात करती है, जहाँ पे जहाँ पे हर जगह क्या करने वाली है इनकी प्रोडक्टिविटी और ये सब कामकाज करती नजर आती है। कहते हैं एक हज़ार चार्जर इन द एक हज़ार डे अक्रॉस द कंट्री की बात उन्होंने कहा है। तो चलिए थोड़ा सा इन कहने वाली बातों के प्रति इनकी फंडा कंपनी की मैनेजमेंट की परफॉर्मेंस के लेवल देख लेते हैं और मैनेजमेंट की परफॉर्मेंस लेवल पे स्टॉक का रिएक्शन भी हम समझ लेते हैं। कंपनी का नाम है exicom tele systems लिमिटेड। देखा जाए तो कंपनी की बुक वैल्यू करीब बावन का है, इंट्रिंसिक वैल्यू संतानवे का है, जिसकी वजह से मार्केट ने अलग ऊंचाई पे पहुंचने पहुंचती हुई नजर आई थी। बाद में दोबारा इसमें प्रॉफिट बुकिंग हुआ और प्रॉफिट बुकिंग के बाद मार्केट दोबारा क्या चलने के लिए कगार पे चल रही है, क्योंकि अभी भी यहाँ से देखा जाए तो ये क्या कहती है, इसके अकॉर्डिंग है अंडर वैल्यूड। इसके अकॉर्डिंग इंडस्ट्रियल की बाकी कंपनियों के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो भीड़ है, डिमांड है, वो भी अंडर वैल्यूड के अंदर है। जबकि अर्निंग पर शेयर की बात किया जाए तो दस रुपये के अकॉर्डिंग केवल सत्तर पचहत्तर रुपये की पचहत्तर परसेंट की अर्निंग करती है।
आर ओ सी और आर ओ आर ओ ई करीब करीब नियरली बीस में एवरेज मानो बीस के आसपास का आता है। प्रमोटर की होल्डिंग अच्छी खासी है। प्रमोटर की डिमेरिट की बात किया जाए, प्रमोटर तीन परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग को क्या कर रखी है, प्लेज करके रखी है। कंपनी के पास ऑलमोस्ट डेट्स फ्री की कगार पे है, लेकिन करंट रेशो का माप थोड़ा सा ज़्यादा कहता है, इसके लिए एक रिकंसिलेशन की पार्ट बनती है। तो चलिए इन सभी करो इन पहलुओं के बीच हम समझने वाले हैं are to are को, जिसका नाम हमने रखा है risk to reconciliation, risk to reward and risk to return. इन तीनों में रिस्क टू ये ये तो सबका सब नाम रिस्क ही है। इसके अंदर हमने रखा है रिस्क टू रिकंसिलेशन, जहाँ पे हम डेटा बेसिस की रिकंसिलेशन करेंगे कि आखिर जो फंडामेंटल स्ट्रेटजी है, जो कि प्रॉफिटेबल बात करें या लॉस की बात करें या बैलेंस शीट की उन फिगरों को बात करें, जहाँ पे क्या कहने वाली है, क्या एक्सपेक्टेशन करती है और क्या डेटाबेस कहता है। इसके अलावा जो रिस्क टू रिवार्ड में देखा गया कि मैनेजमेंट अपने निवेशकों को लेकर के क्या देती है, ये देखा देखना चाहिए। और तीसरा, यदि मार्केट में पैसा लगा है Stock Market के रिएक्शंस के बेसिस पे, उसका क्या एक्सपेक्टेशन आती है और क्या इनकी रिटर्न बनती नजर आती है, इसके लिए चर्चा करें। सबसे पहले कड़ी में हम समझने के प्रयास करते हैं इसकी फंडामेंटल की उन एस्पेक्टों को जिसको कहते हैं फाइनेंशियल्स। और फाइनेंशियल में देखा गया कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस की जो डेटा रही उसमें कई बार इसमें गिरावट, कई बार थोड़ा सा इंक्रीज करती हुई नजर आती। लेकिन किसको यदि हम इसको सीधे सीधे कंपेयर करेंगे दो हज़ार तेईस की 2024 के जून को डेटा से, तो कह सकते हैं यहाँ पे करीब करीब तीन परसेंट की गिरावट थी, लेकिन इतना सेल्स गिरावट के बावजूद भी जो नेट प्रॉफिट मार्जिन थी वो नियरली सौ परसेंट तक के आसपास उछलती है। इसके अलावा यदि एनुअली डेटा की बात किया जाए तो एनुअली डेटा कह सकते हैं कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक उछलती हुई नजर आई थी, लेकिन बाद में थोड़ा सा गिरने के बाद दोबारा मार्केट में क्या कर रही है, इसी लेवल पे चार्ट हमने देखा कि मार्केट में क्या होता है, चार्ट में इसी लेवल पे ऐसे गिरावट थी और गिरावट के बाद दोबारा मार्केट का सस्टेनेबिलिटी की तरफ भागने की प्रयास रहेगी। इसके लिए देखिए चार्ट की तरफ हम चलते हैं और चार्ट में पिछले कुछ सालों के चार्ट लें तो कह सकते हैं कि यहाँ पे एक लंबी सी उछाल आई थी इस पीरियड के अंदर, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग के बाद मार्केट अभी भी क्या है, एवरेज प्राइस के आसपास टिकी है। और यहाँ से ऐसा बात नहीं है कि मार्केट अभी बहुत ज़्यादा उछलने के कगार पे है, क्योंकि मार्केट की ट्रेंडिंग कहता है कि यहाँ पे इस तरह से कई बार रिएक्शन कर चुका है और इस सभी एक्सपेक्टेशनों के बीच जो लोअर टू लोअर है उसको लगातार ये क्या करती है, तोड़ के नीचे बॉटम जगह बनाती है। इसके लिए दोस्तों एक गोल्डन रूल अप्लाई होता है हमेशा, और गोल्डन रूल केवल एक ही रूल कहता है कि हमेशा सब प्रॉफिट चाहते हैं तो प्रॉफिट के साथ साथ एक एस्पेक्ट को समझना पड़ेगा जो यदि लॉस चल रही है तो उसके लिए मिनिमाइज करना ज़रूरी है और इसके लिए गोल्डन रूल को समझना ज़रूरी है।
और हमेशा सबके लिए केवल एक सिंगल गोल्डन रूल अप्लाई होती है। जहाँ पे हम चर्चा करें तो देखा जाए तो यहाँ पे ग्रोथ लेवल की लेकर के कंसोलिडेटेड डेटा की तरफ चर्चा करें तो शायद कह सकते हैं कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक लगातार क्या कर रही है, इनकी सेल्स लगातार बढ़ रही है, प्रॉफिट भी बढ़ी है, लेकिन कंपैरिजन टू द प्रॉफिट करीब अट्ठाईस करोड़ तक का प्रॉफिट बुक किया था क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में, ये ईयर ऑन बेसिस का ज़्यादा ग्रोथ किया होगा। तो ये देखा गया कंपनी हज़ार करोड़ से ज़्यादा की टर्नओवर करती है और हज़ार करोड़ के टर्नओवर में नियरली चौंसठ करोड़ तक की प्रॉफिट बनाती है। तो ये इनके लिए छः परसेंट मैं मान लेता हूँ छः परसेंट के नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात किया जा रहा है, ऐसा आंकड़ा यदि निकल के आई तो। इसके अलावा दोस्तों बात किया जाए इसकी अदर सोर्स ऑफ इनकम, तो चौंसठ करोड़ के अंदर अठारह करोड़ का अदर सोर्स ऑफ इनकम भी है, लेकिन इंटरेस्ट की पार्ट उन्नीस करोड़ है, इसकी वजह से इसमें क्या होती है, इसको कहते हैं एडजस्टमेंट, एडजस्टेड कर लिया, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा, इनको कोई इस बिजनेस में फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि जितना other source of income generate कर रहे हैं उतना इनकी लायबिलिटी भी पड़ी हुई नजर आती है, जो कि इंटरेस्ट की पार्ट को लेकर कहते हैं। ऐसे ही पड़ाव को देखा जाए तो कंपनी ने करीब करीब कह सकते हैं कि लोन को लेकर कि डेट्स फ्री कंपनी के तौर पे कर्ज मुक्ति की तरफ भागने का प्रयास है। और अदर्स जो हमने करंट रेशियो के माप दिया था वो उसमें एक एस्पेक्ट को समझने की ज़रूरत है कि आखिर रिस्क कितने दिन के लिए है, आखिर रिस्क के बारे में क्या कहती है और रिस्क के परसेंटेज क्या कहती है, ये दोनों बड़ा मायने रखता है। केवल और केवल हम इस चार्ट को देख, यहाँ पे केवल चार्ट देख लेते हैं कि बैलेंस शीट में अच्छा बैलेंस शीट तो लगातार एसेट्स लगातार बढ़ती नजर आती है, तो एसेट्स के पीछे कुछ कारणों को भी समझना जरूरी है। भाई यदि एसेट्स हमने क्रिएट किया है, यहाँ पे सेल्स बोकस तो नहीं बुक कर दिया, ये एक अक्सर सवाल आता है, क्या हम उसको कहते हैं कि बोकस सेल्स बुक करके क्या प्रॉफिट तो नहीं दिखा दिया या ईपीएस तो हमारे सामने नहीं दिख गया, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि अच्छा मार्केट में ही है। इसके लिए उन इस कुछ एस्पेक्टों को देना देखना जरूरी है। यहाँ पर रेशियोज को देखते हैं, रेशियो के अलावा देखा जाए तो इनकी मार्केट में जो उधार के पैसे लगे थे वो लगे थे दो सौ एक, दो सौ इक्कीस करोड़ के आसपास। तो यहाँ पे कुछ परसेंटेज को सोचने वाली बात है और कुछ और पड़ावों को देखें दो सौ इक्कीस करोड़ का मार्केट में देनदार कितने थे इनके, ये भी करीब दो सौ दो करोड़ के आसपास का आंकड़ा दिलाती है। और इसमें कंपनी ने एक सेंटीमेंट दिया, पता है सेंटीमेंट क्या दिया, कंपनी के पास जो लोन था वह लोन को लेकर के इनके सेंटीमेंट पता है क्या हुआ, इसको लेकर कंपनी कहती है जो हम अपनी लोन को लेकर के एक नया टेक्निक अपना रहे हैं। अब टेक्निक क्या था, ग्यारह अक्टूबर को कंपनी ने अपडेट दिया था और कंपनी ने अपडेट क्या दिया, कहती है जो कंपनी ने अपडेट दिया, जो इंटीमेशन दिया था पाँच अगस्त 2024 को, और इन्वेस्टमेंट ऑफ द चार सौ सत्तर करोड़ इन एक्सिकॉम पावर सोल्यूशन में EV the holding on subsidiary इस कंपनी का था। उसमें ऐसा हुआ था जहाँ पे एक टेंशन the further intimation detail जो तेईस अगस्त को दोबारा अपडेट दिया, फिर छब्बीस अगस्त को दोबारा दिया। कहते हैं इसको हम the long loan agreement किया था।
जो कि 175 करोड़ का लोन था, ठीक है, 175 करोड़ का प्लस 125 करोड़ का लोन था, जो कि करीब करीब 300 करोड़ बनती है। In the compliance with the, इन्होंने 300 करोड़ का आसपास लोन लिया था। इस लोन को लेकर कंपनी क्या कर रही है, लोन को लेकर के कंपनी कन्वर्ट कर रही है। क्या पता है, कहती है जो सिस्टम, जो कंपनी जो approve the conversion of the unsecure loan of the 250 crore की क्या करेगी, टोटल जो 300 करोड़ का था उसमें 250 करोड़ का ऑर्डर जो लोन था उसको क्या करेगी, शेयर में कन्वर्ट करेगी। कहती है into share capital of the W S, उसको शेयर कैपिटल में कन्वर्ट करने वाले। ये इनके लिए क्या कहती है, मतलब लोन, अब लोन के लिए इंटरेस्ट नहीं लेना और बाकी चीज़ों को लेकर क्या करना, इनको कन्वर्ट कर देंगे अपनी होल्डिंग को बढ़ाने के लिए। ये ऐसा अपडेट निकल के आई थी। इसके अलावा दोस्तों बात क्या कर रहे थे हम यहाँ पे परसेंटेज को लेकर के, तो परसेंटेज में देखा गया कि 221 करोड़ का माप आप देखेंगे तो शायद ये कह सकते हैं कि यहाँ पे कितना कहती है मार्केट में टोटल टर्नओवर था इसका, इसका मान लेते हैं 20% तो हो गया ये, और इसका 64 करोड़ के अकॉर्डिंग यदि आप इसको 221 करोड़ को देखेंगे कह सकते हैं करीब करीब 400% का रिस्क बना हुआ है। हाथ में एक रुपया भी नहीं आया और 400% का रिस्क भी लगा हुआ है, तो ये थोड़ा सा इनके लिए सेंटीमेंट की बात करती है। अब इसके तरफ यदि एक परत को पड़ाव को और पहलू को देखें तो पहलू ये है जो सेल्स को लेकर के regarding to the last year on year sales लगातार बढ़ा, प्रॉफिट भी लगातार बढ़ी, स्टॉक प्राइस इसलिए नहीं बढ़ा क्योंकि इनकी लिस्टिंग शायद अभी रिसेंटली की बात हुई होगी, रिटर्न ऑन इक्विटी भी इनको सपोर्ट देती नजर आती है। तो लिस्टिंग इसका कब हुआ था, इसकी यदि चर्चा करें तो लिस्टिंग अभी मार्च में ही इसकी लिस्टिंग हुई थी। तो मार्च में लिस्टिंग के बाद की बात करूं तो देखिए लिस्टिंग के बाद मार्केट ने एक लंबी पहल किया और लंबी मतलब लोगों के ने अच्छे खासे इंटरेस्ट बना। क्यों इंटरेस्ट बना? इंटरेस्ट के पीछे कुछ वजह था, जहाँ पे एक वर्ड निकल के आता है ईवी, इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग जो होता है ना, वो खास करके आजकल इंडिया में बहुत ज़्यादा डिमांड में है, क्योंकि आने वाले समय में इलेक्ट्रिकल चार्ज, इलेक्ट्रिकल पॉइंट्स की ज़रूरत है। क्यों की ज़रूरत है? लोगों के पास पता है क्या है, इलेक्ट्रिसिटी से ही चलने वाले सारे कुछ चाहिए, और यहाँ पे सब कॉस्टिंग सस्ता पड़ता है चलाने की, मेंटेनेंस कॉस्ट की बात किया जाता हूँ। यहाँ फिलहाल मार्केट जब एक बॉटम फिक्स करेगा, सस्टेन करेगी, तभी मार्केट के लिए कुछ कहा जा सकता है। और ये बात कह सकते हैं कि यहाँ पे जिन लोगों ने बेचा तो कोई ना कोई तो खरीद रहा है ना। अब कोई ना कोई खरीद रहा तो क्या लॉस में बेच रहा है? ऐसा बात तो नहीं है। जिसके लिए गोल्डन रूल हमेशा कहता है तो खुद की लॉस को मिनिमाइज करना ज़रूरी है, अर्थात जितनी भी रिस्क लेना चाहते हैं रिस्क के अकॉर्डिंग उसको परसेंटेज फिक्स करना पड़ेगा नियर अबाउट। और जैसे एक्सपेक्टेशन के बीच की बात किया जाए, एक्सपेक्टेशन के बीच उस पहलू को देखा जाता है कि आपकी प्रॉफिट बुकिंग जब तक कट नहीं करेंगे तब तक तब तक तब तक हाथ में पैसा नहीं आता है। हाथ में पैसा तभी आएगा जब आप प्रॉफिट बुक करेंगे, तभी दिखता है। और ऐसा आंकड़ा की बात करें, यदि शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात किया जाए तो कह सकते हैं कंपनी में केबल और केबल डीआई की काफ़ी अच्छी भूमिका रही है। छः परसेंट ज़्यादा की होल्डिंग रही है अभी भी सितंबर की डेटा बेसिस में। और पब, जो पब्लिक के पास था होल्डिंग वो थोड़ा सा, मतलब यहाँ पे क्या हुआ, जो एफ आई थी, डी आई थी, डी आई ने बेचा, एफ आई ने बेचा, इसीलिए मार्केट की सेंटिमेंटल क्या हुई, खराब हुई। क्योंकि यहाँ पे सिचुएशन देखा जाए तो जो जुलाई के पीरियड था, जुलाई टू सितंबर के डेटा बेसिस में इसको बेचा गया, तो एफ आई और डी आई ने बेचा तो मार्केट में आम निवेशक पहुँच गया। अब जैसे कोई फिर नया कोई एंट्री करता है तो फिर वो ऐसा सिचुएशन बन जाती है जहाँ पे देखा गया कि आम निवेशक करीब डेढ़ लाख के आसपास की, एक छत्तीस, एक हज़ार, एक लाख छत्तीस हज़ार के आसपास की भीड़ खड़ा हो रखी है। तो ये इनके लिए सेंटिमेंट भी देती थी, अपडेट भी। इनके पीयर्स में देखा जाए सीमेंस, एबीबी, सीजी पावर जैसी कंपनी शामिल है, लेकिन इनका काम यदि देखा जाए तो बाकी कंपनियों से अभी काफ़ी कम का आंकड़ा दिखाती है, क्योंकि बाकी कंपनियों से बीच में देखा है तभी एवरेज के बेस में ही कंपनी का रिकॉर्ड रहा है। अब एक बात और समझने वाली बात है इसको लेकर के, जो क्या इसको क्या कहती है, कर्ज मुक्त कंपनी के तौर पे फिलहाल चलती है, जो कि अब डेटर्स डे को लेकर के इम्प्रूवमेंट करती है, अच्छी बात है। डिविडेंड का कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है फिलहाल के लिए, रिटर्न ऑन इक्विटी भी उतनी बड़ी तगड़ी नहीं थी, लेकिन तब भी लो के रेस में इनका कामकाज चलता नजर आता है। रिटर्न ऑन इक्विटी फिर हिसाब से क्या दिया पिछले कुछ दिनों के हिसाब से डेटा की बात किया जाए, अभी भी लिस्टिंग के बाद की बात किया जाए तो लिस्टिंग के बाद भी कंपनी ने करीब करीब पचास परसेंट के आसपास ग्रो किया है। और इनके पास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनती है। एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पता है कहाँ बनती है? एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनती है इस प्राइस के आसपास। मैं कह सकता हूँ कि इनकी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात किया जाए तो यहाँ पे दो सौ छप्पन, दो सौ पचास के आसपास स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनती है। और इस पे आकर यदि मार्केट आती है इनके सिचुएशन के अकॉर्डिंग, तो मार्केट यहाँ के बाद लंबी क्या हो सकती है, सपोर्ट ले सकती है, क्योंकि लगातार जिस प्राइस पे कई कहावत है ना, जिस प्राइस पे कई बार आके रुकी उसको कहते हैं सपोर्ट लेवल। और ये सिंपल सी स्ट्रेटजी है दोस्तों। हमने कंपनी के बारे में समझने का प्रयास किया जिसका नाम था exicom टेलीकॉम tele systems, जो कि इलेक्ट्रिक वे इलेक्ट्रिकल चार्जिंग पॉइंट्स को लेकर कंपनी का कामकाज रहा। टेली जो कि टेली खास करके काम इनका यही काम देखने को मिला, जिससे आने वाले समय में क्या प्रॉफिट क्या लॉस एक्सपेक्टेशन किया जा सकता है। दोस्तों हमारे साइड से किसी भी कंपनी को लेकर, किसी भी स्टॉक को लेकर के कोई भी एडवाइजरीज या ट्रेडिंग की बात शामिल बिल्कुल ही नहीं है। Only as a learning point of view से यदि वैल्यू एडिशन मिलता हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। मिलते हैं कुछ नई कंपनी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू एंड स्वाइट।